हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत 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 अच्छे होंगे, घर में होंगे और सेफ़ होंगे। लॉकडाउन में घर में बैठकर आप सब कुछ ना कुछ क्राफ्ट या फ़न एक्टिविटी तो ज़रूर कर रहे होंगे। मैं भी कुछ ना कुछ कर ही रही हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना ये सब भी आपके साथ शेयर किया जाए। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैं कैसे एक churidar pajama को ट्रांसफॉर्म करूँगी पैंट में। मुझे churidar pajama पहनना नहीं पसंद है, ये बहुत पहले कभी बनवा लिया था पर कभी पहना नहीं है और आप देख सकते हैं बिल्कुल नया है। तो मैंने सोचा क्यों ना इसे पैंट में ट्रांसफॉर्म किया जाए, क्योंकि आजकल पैंट ट्रेंड में भी है और बहुत कंफर्टेबल भी होता है इन कंपैरिजन churidar pajama के, तो इसलिए मैं इसको ट्रांसफॉर्म करूँगी। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा अगर आपको ये टॉपिक सूट करता है तो। साथ ही साथ अगर आपको स्टिचिंग बिल्कुल भी नहीं आती है तो भी आप ये कर सकते हैं, क्योंकि मुझे स्टिचिंग नहीं आती है फिर भी मैं ये कर रही हूँ, तो आप भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसे कैसे करना है। सबसे पहले अपना कोई सा भी आप एक पुराना पैंट ले लीजिए मेज़रमेंट के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक रेड कलर का पैंट लिया है जिससे मैं मेज़र करूँगी। तो यहाँ पर नीचे में मैंने अपने churidar pajama को रखा है और उसके ऊपर मैं इसे रख रही हूँ रेड कलर के पैंट को, और उसके बाद हम इसकी लेंथ मेज़र करेंगे। जो पैंट की लेंथ है उससे मैंने तीन इंच लगभग ज़्यादा रखा है पजामे को, और वहाँ पर मैं एक लाइन ड्रॉ करके वहाँ से कट कर लूँगी। ये तीन इंच ज़्यादा मैंने इसलिए रखा है सो that नीचे का जो ये फोल्ड होता है ना पैर का, ये बनाने के काम आएगा। पता नहीं जो भी बोलते हैं इसे, मुझे नहीं पता, पर इस फोल्ड को बनाने में ये काम आएगा, इसीलिए मैंने इसे तीन इंच ज़्यादा लंबा रखा है। देखिए मैंने लाइन ड्रॉ कर लिया है, अब मैं यहाँ से इसे कट कर लूँगी। और ये रहा हमारा एक्स्ट्रा पार्ट, कितना लंबा होता है ना churidar pajama, तो इसको हम साइड कर लेंगे। बस हमें इसी पार्ट का काम है, बाकी ये जो एक्स्ट्रा कटा हुआ है इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए मैंने पजामे को यहाँ पर अब उल्टा कर लिया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो सिलाई आपको दिख रही है, ये सिलाई पजामे की सिलाई है, जो हमारा churidar pajama है ये उसकी सिलाई है। और कितना सारा मार्जिन रहता है कपड़े में ना, तो इसी मार्जिन को यूज़ करते हुए हम इसे पैंट में कन्वर्ट करेंगे। तो मैंने बिल्कुल एंड से एक लाइन ड्रॉ कर लिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में। अभी बिल्कुल एंड से मैंने एक लाइन ड्रॉ किया है, तो आप भी लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, या फिर अगर आपको स्टिचिंग आती है तो आपको ये लाइन ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट स्टिचिंग भी कर सकते हैं। तो आपको इसे सिलना है बिल्कुल एंड तक, मतलब ये जो दोनों पैर है ना, आप, आप देखेंगे कि पजामे में एक बीच में ट्रायंगल ऐड रहता है यहाँ पर, जैसा जो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। तो आपको वहाँ से शुरुआत करके बिल्कुल एंड तक, मतलब दोनों जो पैर है हमारा, वहाँ पर मार्जिन ड्रॉ कर लेना है और बिल्कुल एंड तक आपको सिलाई कर देना है। देखिए इस तरीके से ये दूसरे पाँव का हो गया इस तरीके से बिल्कुल। और ऐसे ही पहले वाले पैर के लिए भी आपको करना है। जहाँ पर ये ट्रायंगल ऐड है ना पजामे में हमारे, उससे ऊपर के पोर्शन में हमें बिल्कुल भी टच नहीं करना है। हमें ये जो स्टिचिंग करनी है सिर्फ हमारे दोनों पैरों पर करनी है। ऊपर का पोर्शन थोड़ा लूज़ रहेगा, वो पता भी नहीं चलेगा और कंफर्टेबल भी लगेगा आपको, तो उससे हमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। मुझे बहुत ज़्यादा स्टिचिंग नहीं आती है, इसलिए मैंने ऊपर के पोर्शन को बिल्कुल भी टच नहीं किया है। सिर्फ दोनों पैरों पर ही काम करके मैं इसे पैंट में कन्वर्ट कर लूँगी। और ये देखिए, जहाँ मैंने लाइन ड्रॉ किया था उसके ऊपर मैंने डबल सिलाई लगा ली है दोनों पैरों पर। ये कपड़ा मेरा कॉटन का है, इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा मार्जिन नहीं रखा है। आप अपने फैब्रिक के हिसाब से मार्जिन सेट कर लीजिएगा। ध्यान रखिएगा कि जो पैर का विड्थ है वो भी आ, सही रहे, वो बहुत ज़्यादा लूज़ या बहुत ज़्यादा पतला ना हो जाए, तो आप एक बार उसको भी मेज़र कर सकते हैं। मैंने जब यहाँ पर मार्जिन लगाया था तो मेरे पैंट के विड्थ से ये बिल्कुल मैच कर रहा था। और ये देखिए दूसरे साइड भी। इसके बाद जो मेरा नेक्स्ट स्टेप होगा वो मैं ये जो पुरानी वाली सिलाई है उसको सबसे पहले मैं खोलूँगी और उसके बाद ये नीचे मैं यहाँ पर फोल्ड करूँगी इसको पैंट का एंड बनाने के लिए। नीचे का जो पार्ट होता है ना फोल्ड, उसे बनाने के लिए मैं इसको फोल्ड करूँगी। और ये देखिए हमारा ये बन के बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं, इसको आपको देख के लग रहा होगा कि मैंने ऊपर के पोर्शन में बिल्कुल भी टच नहीं किया और नीचे का पोर्शन हमारा बहुत अच्छे से बन के तैयार हो गया। और आप ये देख सकते हैं ये नीचे मैंने फोल्ड भी कर दिया, अभी मैंने सीधा किया है।
और आप देख सकते हैं कि इसको बनाने में आपका लगभग 15 से 20 मिनट का टाइम लगेगा। अगर आपको स्टिचिंग नहीं भी आती है तो भी आप इसे बहुत आसानी से कर सकते हैं। मैंने इस वाले पोर्शन में बस इसके ऊपर कुछ भी काम नहीं किया, जो भी काम किया मैंने बस इसके नीचे काम किया। अगर आपको स्टिचिंग अच्छे से आती है तो आप ऊपर वाले पोर्शन को भी फिटिंग कर सकते हैं अपने हिसाब से। मैंने नहीं किया है क्योंकि मुझे बहुत अच्छे से स्टिचिंग नहीं आती है। तो देखिए ये मेरा पैंट बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। अगर आपको ये ट्रांसफॉर्मेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ढेर सारा लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर हिट कर दीजिएगा, सो दैट मैं जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन ज़रूर मिल जाए। मैं मिलती हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।